2024 के लोकसभा चुनाव के नतीजे सामने आ चुके हैं, लेकिन अनडाउटेडली अगर भारत के किसी एक प्रदेश ने हमें सबसे ज्यादा चौंकाया है तो वो है Uttar Pradesh का राज्य, जहां पर कि हमें लोकसभा की सबसे ज्यादा कॉन्स्टिट्यूएंसीज देखने को मिलती हैं। इसमें जो सबसे बड़ी पार्टी उभर के निकली है that is the Samajwadi party, जिसको कि 37 सीट्स मिली हैं एंड भारतीय जनता पार्टी को यहां पे मात्र 33 सीट्स मिली हैं। लेकिन ये आंकड़ा उतना ज्यादा चौंकाने वाला नहीं है, ये चौंकाने वाला तब बन जाता है अगर आप इसकी तुलना करते हैं विद the 2019 UP Lok Sabha elections. यहां पर देखिए दोस्तों, bjp के द्वारा उस समय 62 सीट्स में जीत को हासिल किया गया था, लेकिन इस बार उनके द्वारा केवल 33 सीट्स में ही जीत को हासिल किया गया है। एंड Samajwadi Party के केस में भी पिछली बार केवल 5 सीटों में जीत को हासिल किया गया था, लेकिन दिस टाइम अराउंड उन्होंने 37 सीट्स में जीत को हासिल किया है। एंड मोर इंपॉर्टेंटली कई सारी ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसीज थी जहां पर कि bjp के जो बड़े-बड़े नेता, बड़े-बड़े जो सीनियर मेंबर्स रह चुके हैं, उनको भी यहां पे Samajwadi Party के जो मेंबर्स हैं उनके द्वारा हराया गया है। आप लोग यहां पे देख सकते हैं अयोध्या या फिर फैजाबाद की सीट को देखिए तो वहां पर पहले दो दफा रह चुके जो कि एमपी थे उनको हराया गया है, bjp के कैंडिडेट को हराया गया है बाय Samajwadi Party कैंडिडेट। उसके बाद यूपी की अमेठी से स्मृति ईरानी यहाँ पे चुनाव लड़ रही थी, उनको भी यहाँ पे मेजर 1.5 लाख से भी ज्यादा वोट से हराया गया है। कांग्रेस के कैंडिडेट हैं mister Kishori Lal. And even Kheri और सुल्तानपुर, यहां से भी जो bjp के दो कैंडिडेट्स थे जो कि पहले यूनियन मिनिस्टर का पद संभाल चुके हैं, अजय कुमार मिश्रा एंड श्रीमती मेनका गांधी, इन दोनों को ही Samajwadi Party के कैंडिडेट्स के द्वारा दोस्तों हराया गया है। यहां पर भी आप देख सकते हैं और यहां पर भी आप लोग देख सकते हैं। नॉट जस्ट दैट, इवन अगर आप नरेंद्र मोदी जी की जो सीट है वाराणसी उसको भी देखें, हालांकि उन्होंने यहाँ पे जीत को हासिल किया है, लेकिन जो मार्जिन है वो बहुत ही कम देखने को मिली है। 2019 में इन्होंने ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट पौने सात लाख की मार्जिन से हराया था अपने कंपेटिटर को। 2014 में इन्होंने ऑलमोस्ट पौने चार लाख की मार्जिन से हराया था, लेकिन इस बार जो मार्जिन है वो मात्र 1.5 लाख की ही देखने को मिली है। बात करेंगे दोस्तों कि सडनली हमें Uttar Pradesh में इतना ज्यादा पलटफेर देखने को कैसे मिला, क्या रीजंस रहे कि Samajwadi Party यहाँ पे सबसे लार्जेस्ट पार्टी बन के उभरी है एंड क्या रीजंस रहे bjp के यहाँ पे इतने ज़्यादा सीटों को लूज करने के। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा कि Unacademy आपके लिए 8 जून को आने वाले सैटरडे के दिन लेकर आ रही है इंडिया का सबसे बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट, जिसमें अगर आप एनरोल करते हैं, लाइव 9:30 बजे आते हैं और आप टेस्ट में अच्छा परफॉर्म करते हैं तो आपको कई सारे स्कॉलरशिप्स और इनाम जीतने का मौका यहां पर मिल सकता है।
All right, so very briefly आपको बता दूं, 2014 से लेकर 2022 के बीच में हमें चार तरह के चुनाव देखने को मिले with respect to Uttar Pradesh. 14 में लोकसभा चुनाव हुए, 17 में Uttar Pradesh के विधानसभा चुनाव हुए, 19 में फिर से लोकसभा चुनाव और 22 में फिर से यूपी के हमें विधानसभा चुनाव देखने को मिले थे। इन चारों ही चुनावों में bjp ने फिनोमिनली अच्छा यहाँ पे परफॉर्म किया था और उसके पीछे रीजन बड़ा खास था। bjp ने अपना जो सोशल बेस था उसको बहुत ज़्यादा बढ़ाया था। इसके पहले bjp मेनली अपर कास्ट के ऊपर फोकस करती थी और सर्टन फैमिलीज के ऊपर फोकस करती थी, लेकिन पिछले 10 वर्षों में अलग-अलग जो सोशल ग्रुप्स थे, अलग-अलग कास्ट के लोग थे, उनको अपने इस गैम्यू के अंदर इंक्लूड किया था, जिसकी वजह से bjp का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज़्यादा इंप्रूव हुआ था। यही bjp का जो यहाँ पर प्लान था उसी प्लान को Samajwadi Party के द्वारा फाइनली 2024 में बोरो कर लिया गया या फिर कह लीजिए कि अडॉप्ट कर लिया गया था। इन्होंने क्या किया, इस बार akhilesh yadav Samajwadi Party के जो लीडर और नेता हैं, इन्होंने यहाँ पर क्या किया, इन्होंने 62 कैंडिडेट्स जहां जहां पर इन्होंने अपने कैंडिडेट्स को खड़ा किया वहां पर केवल 5 ही यादव लोगों को टिकट दी गई और बाकी जो इन्होंने टिकट का डिस्ट्रीब्यूशन था उसमें बहुत ज्यादा डाइवर्सिफिकेशन लेकर आए। फॉर एग्जाम्पल आप देखिए 10 यहाँ पे कुर्मीज को चुना गया, उसके बाद 6 यहाँ पे कुशवाहा, मौर्य, शाक्या, सैनी कास्ट से लोगों को चुना गया। ये वो कास्ट हैं जो कि ट्रेडिशनली bjp के क्लोज मानी जाती थी, लेकिन इनके द्वारा यहाँ पर इन कास्ट ग्रुप से भी लोगों को चुना गया। इनफैक्ट अगर आप पूरा ब्रेकडाउन देखेंगे 27 टिकट्स इन्होंने नॉन यादव, अ, कैंडिडेट्स में बांटी, 11 टिकट्स इन्होंने अपर कास्ट कैंडिडेट में बांटी जिसमें कि ब्राह्मण और ठाकुर भी देखने को मिले। उसके बाद इन्होंने 4 टिकट मुस्लिम्स को भी बांटी एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली इन्होंने 15 दलित कैंडिडेट्स के अंदर भी अपनी टिकट्स को बांटा था, स्पेशली उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जो कि ऑब्वियसली शेड्यूल कास्ट के लिए रिजर्व करी गई थी। और यही आप देखिए इनका जो दलित कैंडिडेट्स को जो इन्होंने टिकट्स को बांटा था, ये वाला जो दाव है ये बहुत ही ज्यादा शानदार तरीके से परफॉर्म किया। आपके सामने उदाहरण है मेरठ का। मेरठ में हालांकि जीत bjp के कैंडिडेट अरुण गोविल की हुई है, लेकिन दोस्तों Samajwadi Party की जो दलित कैंडिडेट सुनीता वर्मा है, she came very very close to the winning candidate. केवल यहाँ पे 11,000, इनफैक्ट केवल 10,000 वोटों से ही इनको यहाँ पे हार देखने को मिली है। लेकिन फैजाबाद यानी कि अयोध्या में इन्होंने दो दफा पहले रह चुके bjp के जो सांसद लालू सिंह, उनको यहाँ पे हराया है Samajwadi Party के कैंडिडेट मिस्टर अवधेश प्रसाद के द्वारा। तो ये आप देख सकते हैं कि बहुत बड़ा पलटफेर हुआ and this is all because Samajwadi Party के द्वारा यहाँ पे अपनी स्ट्रैटेजी को ही चेंज कर दिया गया। फर्दर अगर अपन दूसरी चीज की बात करते हैं तो टिकट डिस्ट्रीब्यूशन के केस में भी bjp के द्वारा इस बार जो फैसले लिए गए वो बहुत ही ज़्यादा सेंट्रलाइज्ड फैसले थे। फॉर एग्जांपल, टिकट किसको मिलेगी ये डिसाइड करने वाले लोग कौन थे? bjp के general secretary mister JP Nadda, उसके बाद bjp यूपी के जनरल सेक्रेटरी धर्मपाल सिंह और bjp के सीएम हो गए योगी आदित्यनाथ। इनके द्वारा बेसिकली ये वाले फैसले लिए गए। इन्होंने ग्राउंड रियलिटीज को चेक नहीं किया, ग्राउंड रियलिटी से फीडबैक नहीं लिया। इन्होंने कुछ बाहरी एजेंसीज को हायर किया था जो कि अपने इंटेलिजेंस सर्वेस कर रही थी और उसके बेसिस पे इनके द्वारा टिकट्स को यहाँ पर बांट दिया गया था। और कई सारे कैंडिडेट्स जो कि इस टिकट डिस्ट्रीब्यूशन से नाखुश थे उनको समझाया गया कि कोई दिक्कत नहीं है, मोदी जी का मैजिक यहाँ पे काम करेगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो यहाँ पर काम नहीं करा है। और यहीं अगर आप देखें एसपी ने यहाँ पे क्या किया, इन्होंने कई सारे कैंडिडेट्स जिनको पहले फील्ड कर भी दिया था उनको बाद में चेंज भी किया। जब इन्होंने लोकल कैडर से लोकल कास्ट इक्वेशन को देखते हुए वहां से फीडबैक लिया तो इनको लगा अगर हमें हमारा कैंडिडेट चेंज करना चाहिए तो हम लोग वो भी करने को तैयार हैं। इनफैक्ट चूंकि bjp के द्वारा Uttar Pradesh में ग्राउंड रियलिटीज को इग्नोर किया गया, इसी की बदौलत अगर आप देखें इन्होंने अयोध्या की सीट को भी गंवा दिया। कहा जा रहा था कि अयोध्या बाय डिफॉल्ट जो है bjp को ही मिलने वाली है, लेकिन अगर आप लोकल जो लोगों की बातचीत सुने तो उन्होंने कहा कि केवल मंदिर बनाने से काम नहीं चलेगा, हमें यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट के इश्यूज हैं, महंगाई के इश्यूज हैं, अगर आप इन चीज़ों को सॉल्व नहीं करेंगे तो ऑब्वियसली हमारे लिए जो है केवल हम लोग रिलीजन के आधार पर, धर्म के आधार पे यहाँ पे वोट नहीं करने वाले हैं। फर्दर और भी कुछ कुछ केसेस थे, चूंकि यहाँ पर स्टेट मशीनरी जो है वो bjp की है तो bjp ने अपनी कैंपेनिंग के लिए मैक्सिमम स्टेट मशीनरी का इस्तेमाल किया, जबकि उनको अपनी पार्टी की मशीनरी का इस्तेमाल करना चाहिए था। जब जिसमें प्रॉब्लम क्या हुई, चूंकि वो लोग अपनी पार्टी की मशीनरी का इस्तेमाल नहीं कर रहे थे तो जो भी वहां पे भीड़ इकट्ठा हो रही थी वो सारी एक तरह की पेड क्राउड था। इनफैक्ट आरएसएस के द्वारा भी यहाँ पे एक्टिव पार्टिसिपेशन नहीं करी गई जितनी उन्होंने 2014, 19, 17, 22 इन सब में करी थी, वो वाली पार्टिसिपेशन भी आरएसएस के द्वारा यहाँ पे देखने को नहीं मिली थी। और भी कई सारे मुद्दे थे जो कि युवाओं को और बच्चों को इम्पैक्ट कर रहे थे, जैसे अग्निपथ स्कीम आई तो उस चीज़ को लेकर युवा काफ़ी नाखुश थे। Not just that, even जो यूपी का जो पुलिस कांस्टेबल का जो एग्जाम पेपर लीक हुआ था उस चीज़ को लेकर जांच ही चलती जा रही है, लेकिन उस चीज़ का कोई समाधान नहीं आया और पेपर भी कंडक्ट नहीं हुआ। ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स थी जिसकी वजह से जो युवा पीढ़ी थी और जो बच्चे हैं वो बेसिकली ये पूरा सेक्शन bjp से काफ़ी नाखुश था। इसको लेकर इनफैक्ट जो पेपर लीक को लेकर जो जांच है, जो कार्रवाई है, वो इतनी बढ़ चुकी है कि अब इसमें ईडी को भी घुसा दिया गया है, लेकिन अभी तक इसका हमें सोल्यूशन देखने को नहीं मिला है। और फर्दर कैंपेन स्टाइल में भी हमें काफ़ी चेंजेस देखने को मिले। Samajwadi Party का जो कैंपेन स्टाइल था दोस्तों, उन्होंने जो मुद्दे थे जैसे बेरोजगारी हुई, अग्निवीर की जो योजना हुई और स्पेशली ओबीसी कम्युनिटीज़ को पार्टिसिपेट करवाया इन दी गवर्नमेंट फंक्शनिंग, जो सभी चीज़ें bjp के द्वारा इग्नोर करी गई थी। कैंपेन स्टाइल को लेकर भी अगर आप बात करें तो bjp की जितनी भी कैंपेन्स हुई थी ये बहुत ज़्यादा हू हल्ला वाली कैंपेन्स हुई थी, जिसमें कि बड़े-बड़े लेवल पे कैंपेन्स को किया गया था, क्योंकि इसमें बड़े-बड़े डिग्निटरीज, बड़े-बड़े जो नेता हैं, सीएम हुए, अमित शाह हुए, उसके बाद हर तरह के मंत्री को इंक्लूड किया गया था। लेकिन वहीं पर एसपी और कांग्रेस के द्वारा जो कैंपेन्स को रन किया गया था, दे वो स्केल में छोटी थी एंड उसमें वो लोग मेनली लोकल कम्युनिटीज़ को जाकर के रीच आउट कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे और ग्रैंड रैलीज होल्ड करने की बजाय वो छोटी-छोटी रैलीज को होल्ड कर रहे थे। ये सारे फैक्टर्स थे जो कि यहाँ पे एसपी और कांग्रेस के फेवर में वर्क करे हैं। इसमें दोस्तों कई सारे लेसन्स हैं जो कि हम लोग ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि आज भी पॉलिटिक्स में अगर आप देखें तो कास्ट की रेलेवेंस बहुत ज़्यादा है। आज भी अगर आप देखें तो पॉलिटिकल पार्टीज़ में अगर आप सेंट्रल फैसले लेंगे तो पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो यहाँ पे एक्सप्लोड कर सकती हैं या फिर मैं कहूँ इम्प्लोड कर सकती हैं। और अगर आप यहाँ पे एक सोशल बेस वाइडर लेके चलेंगे तो आपकी पार्टी आगे बढ़ सकती है। कैंपेन स्टाइल से भी काफ़ी कुछ सीखने को है। एंड इवन मुद्दों की बात करें तो अगर आप केवल जो सुपरफिशियल मुद्दे हैं उन पे बात करेंगे तो उस केस में जो जनता है वो बहुत देर तक आपका साथ नहीं देने वाली है। तो ये बहुत सारी लर्निंग्स हैं जो कि हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती हैं। लेकिन the fact of the matter is कि Samajwadi Party has emerged as the largest party in Uttar Pradesh in Lok Sabha elections and more importantly दोस्तों इतनी सीटें जीत चुकी है कि अगर आप नेशनल लेवल पर भी बात करें तो Samajwadi Party third largest party फिलहाल बन चुकी है। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं इसके बारे में हमें डेफिनेटली बताएं कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि 2023 के एग्जामिनेशन में दोस्तों Unacademy के लर्नर्स के द्वारा बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाया गया है। टॉप 10 में 4 एंड पूरी लिस्ट में 300 से भी अधिक लर्नर्स Unacademy के साथ ही जुड़े हुए थे। आप भी अपनी तैयारी हमारे साथ जुड़ करके शुरू कर सकते हैं। हमारे सेंटर्स नई दिल्ली के करोलबाग, नई दिल्ली के मुखर्जी नगर, Uttar Pradesh के प्रयागराज में आ चुके हैं और इन सेंटर्स में हम लोग आपके लिए जीएस कोर्सेज लेकर आए हैं जिनमें कि साथ में CSAT, essay writing, current affairs coverage, one is to one mentorship सभी चीज़ें अवेलेबल करवाई गई हैं। कोई डाउट है सेंटर को विजिट कर सकते हैं या फिर नीचे दिए गए फोन नंबर्स पर आप लोग फोन भी कर सकते हैं। Thank you so much for listening, stay tuned.